Hello everyone, welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में हम ये डिज़ाइनर से टॉप रेडी करेंगे। नेट फैब्रिक में है ये टॉप एंड then ये हम शॉर्ट्स पर, जीन्स पर, अदरवाइज़ किसी पर भी पेयर कर सकते हैं। सो इसका लुक कुछ इस टाइप से रहेगा एंड then ये बनने पर बहुत ही ब्यूटीफुल सा लुक देगा। सो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन फैब्रिक लिए हुए हैं। एक मैंने नेट फैब्रिक लिया हुआ है जो कि ढाई मीटर लिया हुआ है, लाइनिंग वाला फैब्रिक मैंने हाफ मीटर लिया हुआ है और ये साटन फैब्रिक लिया हुआ है। ये साटन मैंने सॉफ्ट वाला साटन लिया हुआ है, ये भी मैंने हाफ मीटर ही लिया है। दोनों मैंने लाइनिंग वाला और साटन फैब्रिक हाफ मीटर लिया है, आधा आधा मीटर लिए दोनों, और नेट फैब्रिक लिया है मैंने ढाई मीटर, क्योंकि हमें स्लीव्स भी बनानी रहेगी एंड then ruffles रहेगी हमारी, सो उसमें नेट एक्यूरेट हो जाएगा। और दोनों मैंने हाफ हाफ मीटर लिए है। लाइनिंग आप चाहे तो इसे आ, ये ऑप्शनल है, अगर आप लाइनिंग नहीं भी लगा सकना चाहे तो नहीं भी लगाए तो कोई दिक्कत नहीं है। एंड देन मैंने यहाँ पर लाइनिंग इसलिए लगाया ताकि हमारे टॉप में फिनिशिंग आए, नीचे से वो सल सल नहीं होंगे एंड देन बहुत ही अच्छा सा लुक आएगा। सो, सबसे पहले हम इसको हमारा जो साटन फैब्रिक है मैंने यहाँ पर उसकी लेंथ बता देती हूँ। सो इसकी लेंथ है twenty one inches and then यहाँ पर इसकी विड्थ भी ट्वेंटी वन इंचेस ही आ रही है। आप देख सकते हैं twenty one and half inches आ रही है। अगर आपकी चेस्ट मेजरमेंट ज़्यादा होता है तो आप उसके अकॉर्डिंग इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सो यहाँ पर मैंने इसको जो हमारा ये एक बंद भाग है इसको हम कट कर लेंगे तो दो दो पार्ट्स हो जाएंगे हमारे पास, एक फ्रंट के लिए और एक बैक के लिए। सो मैंने यहाँ पर इसको कट कर लिया, आप देख सकते हैं। अब हमारे पास ये दो पार्ट हो जाएंगे। अब मैंने इसको एक बार फोल्ड कर दिया तो हमारे पास ये फोर फोल्ड में कपड़ा हो जाएगा, आप देख सकते हैं। सो ये हमारा बंद भाग की साइड हम मेजरमेंट नहीं लगाएंगे, जो हमारा खुला भाग है उधर की साइड हम आर्म होल के मेजरमेंट लगाएंगे। उसके पहले जो हमारा नीचे की साइड फैब्रिक टेढ़ा तिरछा हो रहा था उसको हम स्ट्रेटली कर लेंगे, कट कर लेते हैं। जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हम हटा देते हैं। सो ये कुछ इस टाइप से जो एक्स्ट्रा था आ, उसको मैं यहाँ से कट कर दूंगी। देन कट करने के बाद हम हमारे आर्म होल के लिए मेजरमेंट लगा देते हैं। तो हम उधर की साइड से तीन इंचेस पर मार्क कर रहे हो, नीचे डाउन साइड से भी मैं तीन इंचेस पर ही मार्क कर रही हूँ। एंड देन यहाँ एक बॉक्स बन जाएगा, ये इस टाइप से बॉक्स बन जाएगा, तीन इंचेस नीचे से और तीन इंचेस ऊपर से लिया है मैंने। एंड यहाँ पर हल्का सा कर्व शेप दे देंगे, आ, गोलाई से हल्का सा कर्व शेप दे दूँगी मैं यहाँ, ताकि हमारा आर्म होल का मेजरमेंट हो जाए। देन इसको हम यहाँ से कट कर लेंगे, कुछ इस टाइप से रहेगा। सो मैं यहाँ पर इसको हल्का सा राउंड दे देती हूँ, यहाँ पर कुछ इस टाइप से राउंड दे देंगे। एंड यहाँ पर हम छः इंचेस आर्म होल नहीं लिए रहे हैं, ध्यान रखिए मैंने तीन इंचेस ही आर्म होल लिए क्योंकि हमारे शोल्डर डाउन रहेंगे इसमें। एंड देन यहाँ पर मैं लाइनिंग वाला फैब्रिक भी मैंने आर्म होल कट कर लिए, इसमें हमें और कुछ भी नहीं कट करना है, सिर्फ आर्म होल कट करने हैं। सो मैंने लाइनिंग वाले फैब्रिक में भी कट कर लिए और साटन फैब्रिक में भी कट कर लिया। अब देन हमें जो हमारा नेट फैब्रिक है वो मैं कट कर रही हूँ। सो नेट फैब्रिक यहाँ पर हम यहाँ पर जो कट करेंगे ना स्लीव्स के लिए, मैं यहाँ पर इसकी नेट फैब्रिक की विड्थ में यहाँ ले रही हूँ ट्वेंटी सिक्स इंचेस और इसकी चौड़ाई में ले रही हूँ जितना भी आपका चेस्ट मेजरमेंट हो उससे डबल ले। जो आपका साटन वाला फैब्रिक और लाइनिंग वाला फैब्रिक हो उससे आप डबल लेंगे नेट फैब्रिक।
एंड देन इसकी यहाँ से जो ये नेट फैब्रिक का ओपन साइड रहेगा, खुला हुआ भाग, उधर की साइड हम यहाँ पर आर्म होल के निशान लगा देंगे। और ये मैंने डबल लिया है इधर की साइड से, जो हमने साटन फैब्रिक हम चेस्ट मेजरमेंट के अकॉर्डिंग लेंगे उससे दो तीन इंचेस लूजिंग रखते हुए, और नेट फैब्रिक उससे डबल लेंगे। सो आप देख सकते हैं मैंने आर्म होल कट कर लिया लाइनिंग वाले फैब्रिक के, नेट फैब्रिक के। एंड देन ये हमारे पास कुछ इस टाइप से पैटर्न रहेगा। अब इसमें हम ऊपर के साइड प्लेट्स लगाएंगे। तो प्लेट्स कैसे लगाएंगे, ये हमारे पास दो भागे, एक फ्रंट भागे और एक बैक भागे। सो प्लेट्स हम एक इंच छोड़ के लगाएंगे। यहाँ पर एक इंच छोड़ के हम एक पहले सिलाई लगा लेते हैं और उसका थ्रेड खींच लेंगे हल्का हल्का, तो ऑटोमेटिकली प्लेट्स बन जाएगी। यहाँ पर हम इसमें वो छोटी छोटी सी प्लेट्स नहीं देंगे, यहाँ पर हम एक पाँच नंबर के सिलाई चला देंगे। सो ऑटोमेटिकली और उसको खींच लेंगे हल्का सा धागे को दोनों साइड से, तो ऑटोमेटिकली प्लेट्स बन जाएगी क्योंकि ये नेट फैब्रिक है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस टाइप से आपको मैं पास से बता देती हूँ, मैंने यहाँ पर इस टाइप से एक सिलाई चला दी थी एक इंच छोड़ के, और देन उस पर हमने थोड़ा सा धागे को खींचा तो थोड़ी सी प्लेट्स बन गई। और प्लेट्स हमें इतनी बनानी है गाइस जितना कि हमारा साटन और लाइनिंग वाला फैब्रिक है। एंड देन अब हम क्या करेंगे, लाइनिंग वाले फैब्रिक को और साटन फैब्रिक को उल्टी साइड से आ, सिल लेंगे ताकि हमें इन दोनों को इसको इन दोनों को ज्वाइन कर लेंगे और ज्वाइन करने के बाद इनको सीधी साइड से पलट देंगे। यहाँ से अंदर की साइड से पलट देंगे तो ये हमें अंदर की साइड से पलट दिया है, तो हमें यहाँ पर और कोई स्टिच लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप चाहे तो यहाँ फिनिशिंग के लिए ऊपर की साइड स्टिच लगा सकते हैं, मैं यहाँ स्टिच नहीं लगा रही हूँ। देन लगाने के बाद जो हमने नेट फैब्रिक में प्लेट्स लगाई है ना, वहाँ पर ये जो सिलाई है वहीं से हम हमारा साटिन वाला फैब्रिक अटैच करेंगे। जहाँ हमने प्लेट्स लगाई थी, धागा चलाया था, वहीं से हम इस नेट फैब्रिक से साटन वाले फैब्रिक को अटैच कर देंगे। इसी सिलाई पर, अदर सिलाई पर नहीं जाएगा और इधर उधर नहीं जाना चाहिए, उससे लुक ख़राब हो जाएगा। सो इसी सिलाई पर हम हमारा साटन वाला फैब्रिक टक कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने बराबर से प्लेट्स लगाई थी, उतनी प्लेट्स लगाई थी जितना हमारा आ, साटन वाला फैब्रिक था। देन इसके ऊपर हम हमारा एक दूसरा वाला पार्ट्स रखेंगे, सेम इसी तरीके से उसको भी टक कर लेंगे नेट फैब्रिक से साटन फैब्रिक को। देन यहाँ पर इस टाइप से मैंने यहाँ पर दोनों आ, को टक करने के बाद यहाँ पर नेट फैब्रिक को अलग से स्टिच कर देंगे दोनों पार्ट के, नेट को अलग और जो हमारा लाइनिंग वाला है उसको अलग अलग, दोनों को अलग अलग स्टिच करेंगे। पहले हम नेट फैब्रिक को यहाँ अंदर से स्टिच कर लेंगे फ्रंट एंड बैक पार्ट के नेट को, और फिर बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट के नेट को बाहर से स्टिच कर लेंगे। देन उसके बाद हम यहाँ पर स्लीव्स कैसे आ, कट करेंगे। स्लीव्स जितनी भी आपको लेंथ चाहिए, आपको फुल लेंथ चाहिए, आपको नी तक की लेंथ चाहिए, सो मैं यहाँ पर पंद्रह इंचेस इसकी स्लीव्स की फुल लेंथ रख रही हूँ। एंड देन मैं यहाँ पर डबल लेयर में स्लीव्स कट करूँगी। तो मैं एक लेयर मैंने पंद्रह इंचेस की लिए और एक लेयर मैं लूँगी यहाँ सात इंचेस की।
जितनी भी आप एक लेयर लो उससे हाफ इंचेस करीब में डबल लेयर लेना। सो मैंने यहाँ पर इस टाइप से कट किया है। मैंने यहाँ पर डबल भाग में हमारा कपड़ा है और मैंने उसको सात इंच तक एक बार फोल्ड कर दिया है। ये कुछ इस टाइप से आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर फोल्ड कर रखा है एक्यूरेट। सो अब उसमें जो हमारा ऊपर से बंद भाग रहेगा ना, हमारी यहाँ पर आप देख सकते हैं डबल लेयर है नेट की। सो मैंने यहाँ पर इस टाइप से फोल्ड किया है कि ऊपर की साइड हमारा बंद भाग आ रहा है और यहाँ से हम यहाँ पर जैसे हमने ऊपर के पार्ट ऑफ पार्ट में लगाई थी सिलाई, एक कच्ची सिलाई लगाकर यहाँ पर भी इस टाइप से धागे को खींच देंगे तो कुछ इस टाइप से दोनों स्लीव्स का लुक रहेगा। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जितने हमारी आर्म होल की गोलाई हो उससे करीब तीन इंच ज़्यादा मैंने यहाँ तक ले लिया है फैब्रिक को। इतना हमें यहाँ पर प्लेट्स लगा देनी, इतनी ruffles करनी कि हमारे आर्म होल से तीन इंच ही ज़्यादा हो या साढ़े तीन इंच ज़्यादा से ज़्यादा। देन अब मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है, उल्टी साइड से मैंने सिलाई लगाई थी, ये हमारा टॉप पार्ट है। सो मैंने नेट फैब्रिक को अलग से स्टिच किया है और अंदर लाइनिंग वाला फैब्रिक को अलग से स्टिच किया है। और स्टिच ऐसे करेगा इस कि आपका जो आर्म होल कट किए थे वो स्टिच ना हो जाए। हमने तीन इंच के आर्म होल की गैपिंग छोड़ी थी, वो हम स्टिच नहीं करेंगे। देन स्टिच करने के बाद जो हमारे आर्म होल ओपन थे वहाँ हम यहाँ स्लीव्स को टक कर देंगे। ये कुछ इस टाइप से स्लीव्स टक कर देंगे। यहाँ पर जो हमने आर्म होल छोड़े थे ना, वहाँ पर हमारी ऑटोमेटिकली स्लीव्स बैठ जाएगी, जितनी ज़रूरत रहेगी उतनी ऑटोमेटिकली बैठ जाएगी। एंड देन यहाँ कुछ इस टाइप से स्लीव्स का लुक रहेगा। आप देख सकते हैं टॉप बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा बनने के बाद। एंड देन अब यहाँ पर ऊपर मैं डोरी वाला लास्टिक ले और नीचे की साइड में ब्लैक कलर का लास्टिक ले रही हूँ ताकि वो विजिबल दिखेगा आपको, वरना अगर मैं वाइट लास्टिक लगाती तो वो यहाँ शो भी नहीं हो पाता। सो मैं यहाँ पर ब्लैक कलर का लास्टिक लगा रही हूँ एंड देन ऊपर की साइड में वाइट कलर का डोरी वाला लास्टिक ले रही हूँ ताकि उससे गैदरिंग अच्छी आएगी। गैदरिंग वाइट लास्टिक जो डोरी वाला आता है ना, वो बहुत ही अच्छी गैदरिंग लाता है एंड देन वो एकदम से उसकी लास्टिक भी ख़राब नहीं होती है। सो ये जो हम कमर की साइड लास्टिक लगाएंगे वो साढ़े नौ से दस इंच पर लगाएंगे। सो वो खींच के लगाइएगा गाइस ताकि आपकी गैदरिंग अच्छे से आए। सो पहले आप कच्चा कर लीजिएगा गाइस नेट फैब्रिक से साटन वाले फैब्रिक को, ताकि आपका गैदरिंग बराबर आए और बिखरे नहीं। सो यहाँ पर लास्टिक लगा लेंगे जहाँ हमने कच्ची की है और हम ऊपर की साइड डोरी वाला लास्टिक लगाएंगे। सो मैंने यहाँ पर लास्टिक लगा लिया है, मैंने जहाँ कच्ची की थी वहाँ पर लास्टिक लगाया है। देख सकते हैं आप इसका लुक बहुत ही अच्छा आ रहा है गाइस। बनने के बाद ये बहुत ही औसम लगेगा। और गाइस अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you guys, bye bye, ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।